Good morning my dear student, मैं रोशन प्रताप सिंह आप सभी लोगों का यूट्यूब चैनल RP campus में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम कोडिंग और डिकोडिंग के टाइप टू के क्वेश्चन को देखेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Coding decoding के टाइप टू के क्वेश्चन को देखते हैं। ये टाइप टू का पहला क्वेश्चन है और Coding decoding के सीरीज का फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि पेंट को कोड किया गया है five three two four one, यानी कि यहाँ पे जो आ, लेटर है आपका इसे क्या गया नंबर में कोडित किया गया है। जो अल्फाबेट है उसे किसमें किया गया, नंबर में कोडिंग किया गया। यहाँ पे एक्सेल है तो एक्सेल को जो कोडित किया गया seven eight six seven nine, यानी कि यहाँ पर भी इसे क्या किया गया, नंबर में कोडित किया गया है। तो एक्सेप्ट का कोड आपको बताना है। तो एक बात आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा सभी लोग कि अगर कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए, यानी कि दो का कोड दिया जाए और तीसरे का कोड पूछा जाए, तो पहला ये आपको मैच कराना है कि कहीं इसमें जो अल्फाबेट लिखा हुआ है इसी से क्वेश्चन तो नहीं बनाया गया है। तो आप देख लीजिए, ए देखा जाए यहां भी है, सी यहां भी है, यानी सी आपका दिया गया, ई भी है, पी भी है और टी भी, यानी इन दोनों से यहां से और यहां से अल्फाबेट को लिया गया और यहां पे क्वेश्चन बना दिया गया है। तो सिंपल सी बात है, आपको कुछ करना नहीं है, डायरेक्ट अब कोड आपको ये ले लेना है कि P का कोड फाइव होगा, A का कोड थ्री होगा, I का कोड टू होगा, N का कोड फोर होगा और T का कोड क्या होगा, वन होगा। उसी प्रकार यहां भी डायरेक्ट आप कोड ले लेंगे। तो बात करते हैं A है तो A का कोड क्या है, तो कहेंगे A का कोड थ्री है, तो हो गया थ्री। अब बात करें C का, C का कोड क्या है, कहेंगे सिक्स है, तो सिक्स और सिक्स, क्योंकि C दो बार है। ई की बात करते हैं, ई का कोड क्या है, तो कहेंगे सेवन है। और बात करते हैं पी के कोड की, तो पी का कोड क्या है, फाइव है। और बात करते हैं हम किसके, टी के कोड की, तो टी का कोड कितना है, वन है। तो बात समझ में आ गया कि एक्सेप्ट का जो कोड है वो three six six seven five one है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपका कि किसी भी सांकेतिक भाषा में डी को फोर लिखा जाता है, कवर को सिक्सटी थ्री लिखा जाता है, तो बेसिस को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए डी का जो प्लेस वैल्यू होता है वो तो फोर आता है ना, डी फोर के स्थान पे आता है। अब देखिए कवर को किस तरह से सिक्सटी थ्री लिखा गया, तो आप क्या करिए सबका प्लेस वैल्यू किए, सी का प्लेस वैल्यू थ्री प्लस करते जाइए, ओ का प्लेस वैल्यू कितना होता है फिफ्टीन, बी का ट्वेंटी टू और ई का फाइव और आर का कितना होता है एटीन। अगर सबको ऐड किया जाएगा तो आप ऐड कर लेते हैं, ट्वेंटी टू एटीन हो जाएगा फोर्टी और फिफ्टीन फाइव ट्वेंटी, यानी फोर्टी ट्वेंटी कितना हो गया सिक्सटी और थ्री हो गया सिक्सटी थ्री। कहने का मतलब है यहां पर इसे जो प्लेस वैल्यू हो उसको निकालकर ऐड करने से हमें सिक्सटी थ्री प्राप्त हो रहा है, यानी कि इसका कोड कुछ इस प्रकार से है कि इसका प्लेस वैल्यू ऐड किया गया है। तो हम बात करते हैं बेसिस के कोड की। तो बेसिस का जो कोड होगा, देखिए बी का जो प्लेस वैल्यू होता है टू होता है, ए का वन होता है, एस का नाइनटीन होता है, आई का नाइन होता है, एस का नाइनटीन होता है। सबको ऐड करते हैं, नाइनटीन प्लस नाइनटीन कितना हो जाएगा, तो कहेंगे थर्टी एट हो जाएगा। इस थर्टी एट में टू को जोड़ दिया जाएगा, फोर्टी आ जाएगा, फोर्टी हो जाएगा ना, फोर्टी और नाइन फोर्टी नाइन और वन फिफ्टी हो जाएगा। यानी कहेंगे कि बेसिस का जो कोड होगा वो पचास होगा, यानी फिफ्टी होगा। बात समझ में आ गया है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किसी दिए गए संकेतिक भाषा में प्लाम को चौंतीस लिखा जाता है, तो बताना सेंटा क्रूज को क्या लिखा जाएगा उसी संकेतिक भाषा में। तो समझिएगा कि कैसे ये चौंतीस हुआ। अगर हम इन, इन सबके प्लेस वैल्यू को लिखकर ऐड करें तो देखें क्या आता है। पी का कितना होता है सिक्सटीन, ए का कितना होता है वन, एल का कितना होता है ट्वेल्व, ए का वन और एम का थर्टीन। जब इसे आप ऐड करेंगे तो फाइनल इसको ऐड करने पर फोर्टी थ्री आ जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फोर्टी थ्री नहीं है, इसका कोड है कितना थर्टी फोर, यानी इसी का रिवर्स करके यहाँ पे लिखा गया है। बात करते हैं कि यहाँ पर जब इसका आपको कोड मिल गया, यानी आपने इसे डिकोड कर लिया, तो सेम प्रोसेस यहाँ भी अप्लाई होगा। तो यस का कितना होता है नाइनटीन, उन्नीस प्लस एक, एन का कितना होता है फोर्टीन और टी का होता है ट्वेंटी, ए का कितना होता है वन होता है, प्लस सी का कितना होगा तो कहेंगे थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। और आर का कितना होगा एटीन, you का कितना होगा ट्वेंटी वन और जेड का कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। एक बार और मैच करा देते हैं। एस का नाइनटीन, ए का वन, एन का फोर्टीन, टी का ट्वेंटी, ठीक है ना। ए का कितना हो जाएगा वन, सी का थ्री, are का एटीन, you का ट्वेंटी वन और जेड का ट्वेंटी सिक्स। बिल्कुल सही है। अब इन सबको आप ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद आ जाएगा एक सौ तेईस। लेकिन अब इसका आंसर इसी का रिवर्स आ जाएगा, तो कितना लिखेंगे थ्री टू वन, यानी कि सेंटा क्रूज का जो फाइनल आंसर होगा तीन सौ इक्कीस होगा। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे चलते हैं। नंबर सेवनटीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किसी संकेतिक भाषा में जेड को बावन लिखा गया है, एक्ट को बत्तीस लिखा गया है, तो टैब का बताना है क्या होगा। तो समझिएगा आप लोग कि जेड बावन कैसे हुआ। अगर जेड के प्लेस वैल्यू की बात करें किस प्लेस पर आता है, तो बोलेंगे छब्बीस पर आता है। तो पहला हमारे माइंड में जो क्लिक करने वाला है कि अगर छब्बीस का दो गुना कर दे तो बावन हो जाए, तो हाँ छब्बीस का दो गुना करेंगे बावन आ जाएगा, बिल्कुल सही है। अब आगे चलते हैं, क्या ये चीज इसमें अप्लाई होता है? तो देखिएगा अगर हम एक्ट के प्लेस वैल्यू को ऐड करें तो ए का वन, सी का थ्री, टी का कितना होगा ट्वेंटी। अब ऐड करिए इसको, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। ट्वेंटी फोर का क्या दो गुना करने पर बत्तीस मिलेगा? तो कहेंगे नहीं मिलेगा। फिर ऐसा क्या किया गया, यानी कि ये तो सही था इसके लिए, लेकिन ये चीज इसमें अप्लाई नहीं हुआ, यानी कि ये कोड नहीं होगा, यानी ये डिकोड जो हमने किया वो सही नहीं किया है। तो सही क्या हुआ वो समझिएगा।
अगर हम ये सोचे कि ये छब्बीस है, अगर इसमें से एक माइनस कर दे तो कितना आ जाएगा, तो कहेंगे छब्बीस में से एक माइनस करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। अगर पच्चीस को हम रिवर्स करके लिख दे तो पच्चीस का रिवर्स कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। पच्चीस को यानी पांच फिर दो उल्टा लिख दे बावन हो जाएगा, जो कि यहां पर आ गया है। क्या अगर हम ये चीज इसमें अप्लाई करें तो होगा कि नहीं होगा? तो देखिए चौबीस आया था, अगर चौबीस में हम एक को माइनस कर दें तो कितना आ जाएगा, तो कहेंगे तेईस आ जाएगा। देखिए तेईस का रिवर्स बत्तीस होता है कि नहीं होता है, तो कहेंगे बिल्कुल होता है। यानी कि हमारा जो अभी कोड हमने लगाया था डिकोड करने के लिए जो आ, किया है वो बिल्कुल सही है, यानी कि जो डिकोडिंग है वो बिल्कुल सही है। अब हम चलते हैं टैब पर, वही सेम प्रोसेस हम टैब के लिए अप्लाई करेंगे। टी का होता है बीस, ए का होता है एक, बी का कितना होता है तो दो होता है। सबको जोड़ दीजिए, आ जाएगा तेईस। इसमें से एक माइनस कर देंगे तो आ जाएगा बाईस, और बाईस का रिवर्स भी कितना हो जाएगा बाईस। तो आपका जो टैब का कोड होगा वो होगा बाईस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, किसी संकेतिक भाषा में जीओ गो को लिखा गया है बत्तीस और एस एच ई सी को लिखा गया है कितना उनचास, तो उसी संकेतिक भाषा में आपको बताना है S S O M E sum को क्या लिखा जाएगा। तो बात ध्यान समझिएगा, यहाँ पर एक बार आप लोग खुद से क्वेश्चन को लगाया करिए, मतलब अगर मैंने क्वेश्चन यहाँ पर दे दिया, स्टॉप करिए वीडियो, उसे आप लगाइए, फिर उसके बाद इसका सोल्यूशन देखिए तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा आपको। जी ओ को हम प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग सॉल्व करें तो जी का जो प्लेस होता है वो सेवन होता है, ओ का कितना होता है तो कहेंगे ओ का होता है फिफ्टीन, सेवन सात और पंद्रह कितना होगा तो कहेंगे आ, हो जाएगा आपका टोटल बाईस, ठीक है ना, सात और पंद्रह हो जाएगा बाईस, तो ये तो बत्तीस है ना, फिर तो आया नहीं, कैसे आएगा। फिर आप क्या कर सकते हैं, सिंपल से हटाइए यहां पर और आप लगाइए कि अगर इनका अपोजिट जो वर्ड आता है उसे हम ऐड करके देखें तो जी का जो अपोजिट आता है वो क्या आता है, टी आता है, जिसकी वैल्यू कितना होती है ट्वेंटी होती है। उसका ओ का क्या होता है, अगर ओ की बात करें तो अपोजिट होता है एल, एल का ओ होता है या ओ का एल होता है, ठीक है ना, मैंने लो पढ़ाया था ना, एल ओ डब्ल्यू, तो अगर देखा जाए एल का ओ या ओ का एल, तो एल का कितना होगा बारह। अच्छा बारह और बत्तीस को जोड़ा जाए तो कितना आएगा, बीस बारह हो जाएगा बत्तीस, सॉरी मैंने कहा था बीस और बारह को जोड़ा जाए, बत्तीस को नहीं, बीस और बारह को जोड़ा जाएगा तो कितना आ जाएगा बत्तीस आ जाएगा। यानी कि आप कहेंगे हमें मिल गया, कैसे मिला, हमने इसके अपोजिट वर्ड को यानी अल्फाबेट को लिया और उसके जो प्लेस वैल्यू है उसे जोड़ दिया तो हमें फाइनल आंसर मिल गया। क्या ये चीज इस पे लागू होगा, तो इस पे भी देख लेते हैं। यस का अपोजिट होता है एच, और इस एच का अपोजिट होता है यस और ई का अपोजिट होता है भी। इनकी वैल्यू को लिखते हैं। एच आठ हो गया प्लस उन्नीस हो गया, भी कितना हो गया बाईस। जोड़ दीजिए फटाफट, अगर बाईस आठ देखा जाए तो कितना होगा तीस, तीस उन्नीस कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन यानी उनचास। यानी बिल्कुल सही है जो हमने लगाया था कोड वो क्या है, बिल्कुल सही है। अब हम डिकोड कर चुके हैं तो अब इसका जो कोड है वो हम फाइंड कर सकते हैं। तो यस का अपोजिट क्या होता है, तो कहेंगे एच होता है, बिल्कुल लिख लीजिए। ओ का अपोजिट होता है एल, एम का अपोजिट होता है एन और ई का अपोजिट होता है भी। अब बात करते हैं इनके प्लेस वैल्यू की। एच का होता है एट और एल का होता है ट्वेल्व, एन का होता है फोर्टीन और भी का कितना होता है तो कहेंगे ट्वेंटी टू। अब इसको ऐड कर लेते हैं। देखिएगा अगर बाईस आठ को देखा जाए तो तीस मिल जाएगा आपको, तीस और दस यहाँ चालीस और दस पचास और चार दो छः, यानी कहेंगे छप्पन। यानी आप कह सकते हो जो सम है इसका जो मान है या जो इसका कोड है वो कितना है छप्पन हो जाएगा। तो चलिए अब इसके आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे चलते हैं। दिया गया क्वेश्चन यहाँ पर, किसी संकेतिक भाषा में ए टी को ट्वेंटी लिखा जाता है तो उसी संकेतिक भाषा में कैट को साठ लिखा जाता है, तो बताइए कि उसी संकेतिक भाषा में बी ए टी बैट को क्या लिखा जाएगा। तो हम बात करते हैं इनके प्लेस वैल्यू पर। तो ए का जो प्लेस वैल्यू होगा वन होगा और टी का होगा ट्वेंटी। वन से ट्वेंटी किस प्रकार से आ सकता है, तो दो कंडीशन ये है। पहला कंडीशन ये है कि इसमें मल्टीप्लाई कर दे तो ट्वेंटी आ जाए। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, देखिए दो तीन कंडीशन जो भी आपके माइंड में आता है उसे आप लेकर चलिए, क्या कौन सा फॉर्मेशन अप्लाई हो वो आपको क्लियर नहीं है। तो वन प्लस टू जोड़ दीजिए हो जाएगा ट्वेंटी वन, क्योंकि प्लेस वैल्यू को आप ऐड भी कर सकते हैं। और फिर बाद में आपके माइंड में आएगा हो सकता है ये एक घटा दे तो भी तो ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिएगा, अगर इन दोनों में से कोई ना कोई अप्लाई होता है या नहीं होता है तो फिर किसी और प्रोसेस को हम यहाँ पर देखेंगे। तो देखिए सी ए टी, सी का होता है वन, सॉरी सी का कितना होता है तो कहेंगे थ्री होता है, तो थ्री हो गया मल्टीप्लाई के अकॉर्डिंग फर्स्ट मेथड, और ए का होता है वन और टी का कितना होता है ट्वेंटी। अच्छा इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए सिक्सटी तो आ गया। अब आपके प्लस वाले से देख लेते हैं, three plus one plus twenty कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, माइनस वन किया जाएगा तो क्या सिक्सटी आएगा, तो कहेंगे नहीं आएगा। यानी ये जो सेकेंड वाला हमने लेकर चला है सेकेंड को, वो बिल्कुल गलत है, हमारा फर्स्ट से ही बन गया। यानी कि हम मल्टीप्लाई यानी ए टी यानी वन इंटू ट्वेंटी ट्वेंटी आ गया, सी ए टी कैट यानी थ्री वन ट्वेंटी सिक्सटी आ गया। तो अब हम यहाँ पे बैट का देखें तो बैट का बी का कितना होता है, तो कहेंगे बी का टू होता है, वन इंटू ट्वेंटी। तो फाइनल जब इसे कैलकुलेट किया जाएगा तो मल्टीप्लाई करने के बाद फोर्टी आ जाएगा, यानी बैट का जो कोड होगा वो कितना होगा फोर्टी होगा। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। ट्वेंटी पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपका देख रखा है, किसी संकेतिक भाषा में मोबिलिटी को लिखा जाता है four six two nine three nine two seven. तो बताना है उसी संकेतिक भाषा में एग्जामिनेशंस को क्या लिखा जाएगा।
तो किस यहाँ पे कोडिंग किस प्रकार से की गई वो समझना है हमें। यम को लिखा गया फोर, ओ को लिखा गया सिक्स, बी को लिखा गया टू, आई को लिखा गया नाइन, यानी इस प्रकार से लिखा गया है। और सभी जगह जितने भी अल्फाबेट है उसका जो कोडिंग है, अगर कोडिंग की बात करें तो वन डिजिट में ही कोडिंग है। तो समझिएगा यहाँ पर यम की बात कर रहा है तो यम का अगर देखा जाए प्लेस वैल्यू तो कहेंगे थर्टीन होता है। तो थर्टीन से फोर कैसे हुआ, फोर कैसे हुआ, तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं वन में अगर थ्री जोड़ा जाए तो फोर आ जाएगा। समझ में आ गया। अगर हम बात करें ओ का तो ओ का प्लेस वैल्यू होता है फिफ्टीन, यानी कि अगर वन में फाइव को जोड़ा जाएगा तो सिक्स आ जाएगा। देखिए ओ का सिक्स है ना। उसी प्रकार बी की बात कर लेते हैं तो बी का कितना होता है जीरो टू होता है, यानी कि जीरो प्लस टू को अगर हम करेंगे तो टू मिल जाएगा। बिल्कुल वहां पर देखिए बी का टू दिया गया है। यानी कि आई की बात कर लेते हैं, आई का आई का होता है जीरो नाइन, नाइन बोलते हैं ना आप, उसे जीरो नाइन लिख सकते हैं, यानी जीरो प्लस नाइन कितना हो जाएगा, कहेंगे नाइन, ठीक है ना। आई हो गया। L L T sorry L I T Y का देख लेते हैं, एल I T और वाई का, तो आप लोग खुद बता सकते हैं। एल का होता है ट्वेल्व और one plus one plus two कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। देखिए एल का थ्री है ना वहां पे। और बात करते हैं आई का, तो आई का जीरो नाइन अभी हमने कैलकुलेट किया था कितना था, नाइन था। और टी का कितना होता है, टी का होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी यानी टू प्लस जीरो कितना हो जाएगा, टू ही होगा। वाई की बात कर लेते हैं, वाई यानी टू प्लस सॉरी वाई का कितना होता है ट्वेंटी फाइव, यानी कि आप कहेंगे two plus five equal to seven. देखिए वाई का सेवन है ना, यानी हमें आइडिया लग चुका है कि यहाँ पर हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि सभी के प्लेस वैल्यू को ऐड करके लिख दिया गया, वो भी प्लेस वैल्यू को ऐड करने के बाद वन डिजिट वाली वैल्यू लिखी गई है। तो हम चलते हैं एग्जामिनेशन को देख लेते हैं। तो एग्जामिनेशन ई का कितना होता है जीरो फाइव, इसे ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव ही आएगा। यक्स की बात करें तो यक्स होता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का टू प्लस फोर को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, सिक्स आ जाएगा। ए की बात कर लेते हैं, ए का होता है जीरो वन, इसे ऐड किया जाएगा वन आ जाएगा। यम की बात कर लेते हैं, यम का कितना होता है थर्टीन होता है, थर्टीन का मतलब कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है ना। आई की बात कर लेते हैं, आई का कितना होता है जीरो नाइन, इसको जब सॉल्व किया जाएगा तो कितना आएगा, नाइन ही आएगा। एन की बात कर लेते हैं, एन होता है आपका कितना, एन होता है आपका फोर्टीन, फोर्टीन मतलब फोर वन कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ए की बात करते हैं, एक आप सभी लोग जानते हैं जीरो वन यानी कि वन हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं, ए हो गया ना, टी की बात करते हैं, टी का कितना होता है, कहेंगे ट्वेंटी होता है, इसको ऐड करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक। अब आगे देख लेते हैं, टी तक हो गया है, हम चलते हैं आई पे। अब आई देखिए, आई का जीरो नाइन अभी पहले निकाला था तो इसे हम लिख सकते हैं नाइन लिख सकते हैं। ओ पर आ जाते हैं, ओ का कितना होता है तो कहेंगे ओ का जो हमारा होता है वो होता है फिफ्टीन, यानी सिक्स हो जाएगा। एन की बात कर लेते हैं, एन का होता है आपका फोर्टीन, फोर्टीन का मतलब हो जाएगा फाइव, और लास्ट में यस बचा जिसका होता है नाइनटीन, और नाइनटीन को जब आप जोड़ेंगे तो नाइन और वन कितना हुआ टेन, लेकिन हमारे पास यहाँ पे सभी जगह वन डिजिट में आया है वैल्यू, यहाँ पे फिर ऐड करने के बाद टू डिजिट में वैल्यू आ गया, तो इस टू डिजिट को फिर आप वन में वन डिजिट में चेंज करेंगे, यानी कि दस को प्लेस वैल्यू को फिर ऐड करेंगे, वन प्लस जीरो कितना जब वन, यानी यस की जगह वन लिखा जाएगा। फाइनल अब हमारे हमारे पास एग्जामिनेशन का कोड आ चुका है, तो क्या होगा कोड, तो हम कहेंगे फाइव होगा और क्या होगा सिक्स होगा, वन होगा, फोर होगा, नाइन होगा, फाइव होगा यहाँ से, और वन टू, वन और टू इधर से क्या होगा नाइन हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, और कितना होगा यहाँ पे वन हो जाएगा। फाइनल एग्जामिनेशन का कोड आपके सामने है five six one four nine five one two nine six five one. तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे। क्वेश्चन नंबर बीस है, किसी सांकेतिक भाषा में मशीन को लिखा गया है nineteen seven nine fourteen fifteen twenty और इलेवन। यानी कहने का मतलब है यहां पर अगर आप काउंट करेंगे अल्फाबेट को तो one two three four five six seven है, और यहाँ पे नंबर है one two three four five six seven. यानी कहने का मतलब है इस यम के लिए नाइनटीन है, इस ए के लिए सेवन है, इस सी के लिए नाइन है, इस एच के लिए फोर्टीन है, इस आई के लिए फिफ्टीन है, इस एन के लिए ट्वेंटी है, इस ई के लिए कितना है अलेवन है। तो ऐसा क्या किया गया है तो उसे देख लेते हैं। तो सबके प्लेस वैल्यू को पहले हम लिख लेते हैं। यम का होता है थर्टीन, ए का होता है वन, सी का थ्री, एच का एट, आई का नाइन, एन का फोर्टीन, ई का फाइव। बिल्कुल। तो अब तेरह से क्या हो गया उन्नीस हो गया, तो तेरह से उन्नीस हुआ तो कुछ तो कुछ बढ़ा, तो कहेंगे तेरह छह उन्नीस हो गया, यानी छह बढ़ गया। अच्छा आगे देखिए क्या ऐसा होता है क्या, तेरह से कितना हो गया आपका, सॉरी वन से कितना हो गया, ए का वन है ना, वन से कितना हो गया सेवन हो गया, तो वन से सेवन हुआ तो कितना बढ़ा, तो कहेंगे फिर यहाँ पे छह बढ़ गया। सी यानी थ्री से हो गया नाइन, यानी यहाँ भी सिक्स बढ़ गया। एट से कितना हो गया फोर्टीन हो गया, तो यहाँ भी क्या हो गया, यहाँ भी सिक्स बढ़ गया। वैसे ही आई का देखा जाए नाइन से कितना हो गया फिफ्टीन हो गया, नाइन नाइन प्लस सिक्स कितना होता है फिफ्टीन होता है, यहाँ भी सिक्स बढ़ गया। एन से कितना हो गया यानी कि फोर्टीन से हो गया ट्वेंटी, यहाँ भी सिक्स बढ़ गया, यहाँ भी अब क्या हो गया सिक्स बढ़ गया। यानी ऊपर जो कोडित किया गया था सब में छह को जोड़कर यहां पर लिख दिया गया है। सेम अब यहां भी वही होगा प्रोसेस। तो देखिए डेंजर का है तो डी का कितना होता है बताइए आप लोग, तो कहेंगे डी का होता है फोर, ए का कितना होता है वन, एन का कितना होता है कहेंगे फोर्टीन, और जी का सेवन, ई का फाइव, are का एटीन। अब सबको क्या करना है ऐड कर देते हैं। देखिए अगर यहाँ पे छह ऐड करेंगे तो चार और छह कितना होगा दस हो जाएगा पहले का, दूसरे का एक और छः कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तीसरे का चौदह छः कितना होगा तो कहेंगे बीस हो जाएगा। और यहाँ पे चौथे का देखें सात और छः कितना हो जाएगा तो कहेंगे तेरह हो जाएगा। पांच और छः कितना होता है, ग्यारह होता है, ठीक है। अट्ठारह और छः कितना होता है, कहेंगे चौबीस होता है। अब क्या लिखना है, सबका नंबर लिख दिया गया तो अब क्या करेंगे, लेटर लिख देते हैं। दस किसका होता है तो कहेंगे जे का होता है। सेवन किसका होता है, जी का होता है। ट्वेंटी किसका होता है, टी का होता है। थर्टीन किसका होता है, एम का होता है। अलेवन किसका होता है तो कहेंगे के का होता है। और बात करते हैं ट्वेंटी फोर किसका होता है तो कहेंगे एक्स का होता है। यानी आप बोल सकते हैं डेंजर का जो कोड है J G T M K X. तो टाइप टू आपका क्या हो गया, समाप्त हो चुका है। तो अब इसके बाद हम टाइप थ्री की बात करेंगे। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इसे आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए, धन्यवाद।